Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे कि Next Seven Days कैसे रहेंगे आपकी लाइफ में। इस पर मैं reading कर रही हूँ। वैसे तो ये reading मैं संडे को कर लेती हूँ, लेकिन दो दिन से मैं थोड़ा सा बिज़ी थी, इस वजह से मैं reading नहीं कर पाई। तो देख लेते हैं कि Next Seven Days कैसे रहेंगे, इसमें आपकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी। जो भी reading में आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट कर लेते हैं reading और देखते हैं क्या आने वाला है। परसों मैं लाइव आऊँगी, ठीक है, कंफर्म है बिल्कुल। और कम्युनिटी टैब में मैं डाल दूँगी अपडेट, टाइमिंग वगैरह सब कुछ अच्छे से। तो आपके जो भी क्वेश्चंस हैं प्लीज़ आप रेडी कर लेना। क्यू एंड ए सेशन ही होगा अगेन। अगर आपको अपने लिए personal reading बुक कराना है गाइज, इसका Option है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ पर डीएम कर सकते हैं। Okay, we have Knight of Swords, Knight of Wands, Hanged Man, Ten of Swords and Eight of Pentacles. We have Ace of Swords, Hierophant and the Devil, uh, Six of Pentacles and King of Pentacles. We have Three of Cups from here. Uh, आप लोगों की लाइफ में इस टाइम सबसे ज़्यादा जो कार्ड्स आए हैं वो अर्थ साइन से आए हैं, अर्थ एलिमेंट से आए हैं। टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन, जिसमें कैप्रिकॉन की एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इस टाइम। हेरोफेंट, टॉरस भी है यहाँ पर, ठीक है। टॉरस और कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वाटर एलिमेंट में से पाइसेस बहुत स्ट्रॉन्ग है। जेमिनाई, लिब्रा भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, यानी कि एयर और अर्थ एलिमेंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। देखो गाइज, इस टाइम मैं देख रही हूँ कि जैसे कि पेंटिकल्स के कार्ड्स बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पे और सोर्ड्स के कार्ड, लेकिन पेंटिकल्स दिखा रहा है, सोर्ड्स दिखा रहा है आपका स्ट्रगल, लाइक जो ये सोर्ड्स के कार्ड्स आए हैं ये स्ट्रगल तो दिखा रहा है, लेकिन साथ ही में स्ट्रगल का you know and भी दिखा रहा है और एक न्यू बिगनिंग भी दिखा रहा है। और पेंटिकल्स जो कार्ड्स आए हैं वो दिखा रहे हैं कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं इस स्ट्रगल में। लाइक दोनों कार्ड एक साथ आए हैं। If you have lot of struggle in your life, still you are doing your work with, with full of dedication. तो ये एक बहुत अच्छी बात है।
तो यहाँ पर जैसे कि आप इतना ज़्यादा काम कर रहे हैं इस कंडीशन में, ठीक है, आपको कुछ ऐसा चल रहा होगा आपकी लाइफ में जो आपको पसंद नहीं आ रहा, जो आपको बहुत पेन देता है अंदर से, और ये एंड आपको ही पता है कि इसका एंड होने वाला है बहुत जल्दी। ये जो साइकिल है या सर्कल है या जो भी फेज़ है आपकी लाइफ का, ये बहुत जल्दी एंड हो रहा है। ये इसलिए भी एंड हो रहा है बिकॉज आप इसमें काम कर रहे हो, आप इसे ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हो अपनी लाइफ से। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। और साथ ही में ना, जैसे कि टेन नंबर है, फिर उसके बाद नंबर वन है, ठीक है, ये नंबर वन कार्ड है, means ace of swords. This is the new beginning for you. And ये आप लोगों का जो भी प्रोसेस चल रहा है, जो स्लो हो गया है, उसमें कुछ नए नए मूवमेंट्स यानी कि नए एक्शन आप ले पाओगे, ठीक है। तो कुछ न्यू बिगिनिंग भी आप अट्रैक्ट कर रहे हो, कोई डॉक्यूमेंटेशन वर्क है, कुछ कुछ डिले अगर चल रहा है आपकी लाइफ में, तो इस हफ्ते का वो और है और देन ख़त्म, क्योंकि डिले कार्ड हमारे पास है और उसके ठीक नीचे ना डेवल एनर्जी भी है। ये जो एनर्जी आई हुई है ना, ये कोई ऐसी एनर्जी नहीं है कि बहुत कोई ईविल काइंड ऑफ एनर्जी नहीं है, ये एक नेगेटिव एनर्जी है जिसको मैं कंसीडर करती हूँ सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव एनर्जी। तो ये जो चल रही है आपकी ज़िंदगी में बिकॉज ऑफ दिस सिचुएशन, हो सकता है कि इस वजह से भी ये सिचुएशन आ गई है। ये थोड़े से टाइम तक और रुक रही है, इस हफ्ते तक और मान लो, देन ये ख़त्म हो जाएगी। क्यों बोल रही हूँ मैं ख़त्म हो जाएगी? Because we have ace of ace of sword card here ना, तो ये न्यू बिगिनिंग हमें दिखा रहा है। तो आपकी पर्सनल लाइफ में काफ़ी इश्यूज़ हैं, आपके कुछ काम नहीं बन रहे होंगे, लेकिन ये बहुत जल्दी एनर्जी ख़त्म हो जाएगी इस हफ्ते के अंदर अंदर, like end of this week, ठीक है, आप इससे फ्री हो जाओगे, you will get rid of this, ठीक है। सो ज़्यादा टेंशन ना लीजिए, just focus on your karma, focus on your work, your targets जो भी हैं, और आपकी लाइफ में ग्रोथ ही आएगा, फाइनेंशियली अबंडेंस आपको मिलेगा। सो ज़्यादा टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये जो भी डिले है, जैसा भी है, आपकी स्पिरिचुअलिटी में आपको आगे लेकर जा रहा है। ये डेवल एनर्जी आपको यू नो इससे फाइट करने के लिए मजबूर कर रही है और आपका स्पिरिचुअल लेवल आगे बढ़ रहा है। वी हैव टॉरस, यानी कि जो टॉरस की एनर्जी है, जो हेरोफेंट का कार्ड है, ये दिखा रहा है स्ट्रगल है but still you have power, still you have knowledge, ठीक है। इतनी नॉलेज है, इतनी पावर है, तो आप क्यों नहीं इससे डील कर सकते? इवन आपका जो स्टेटस है ना, वो काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रहा है, आपकी रिस्पेक्ट बढ़ रही है, स्टेटस बढ़ रहा है, आपका एक्सपीरियंस बढ़ रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। और ये सारी चीज़ें बहुत स्पीड में हो रही है because you are very very dedicated towards your work, that is why. So ये अच्छी चीज़ है, बहुत बढ़िया है। जो भी हो रहा है होने दो, ठीक है। आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लेना और अपना काम करना और आगे बढ़ना लाइफ में।
Love yourself first. ये Situation आपको खुद से प्यार करना भी सिखा रही है, खुद को पहले रखना सिखा रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है। But stay optimistic about your love life. देखो अगर आपकी लव, बिकॉज दिस एनर्जी, इसका इम्पैक्ट हर एरिया में पड़ रहा होगा। सो लव लाइफ के लिए डिवाइन आपको बोल रहे हैं stay optimistic about your love life. जो भी होगा फेवर में होगा, don't worry. Positive thinking and faith will bring your romance. Okay, remember. Engagement, very soon you will get this, um, news, maybe <laughs> within, uh, like इस, uh, मंथ में। मैं मंथ बोल दिया, ठीक है, मंथ ये ख़त्म ही होने वाला है वैसे, ठीक है, मुश्किल से दस दिन बचे हैं, तो ठीक है, मंथ हो सकता है मंथ के एंड तक में या वीक के एंड तक में you will get good news as well. And we have reconciliation. कुछ के लिए एंगेजमेंट हो सकता है, कुछ के लिए रिकन्सिलिएशन हो सकता है। That is why divine is saying that stay optimistic about your love life. ये वाला कार्ड भी आ रहा था। Oh my God, calling in your soulmate. Your prayers, affirmations and visualizations help bring you help, help bring you together. ठीक है, bring you together. So stay optimistic about your love life. Someone from your past is returning to, returning to your life. This could be the one. And finally we have deception. जितना भी डिसेप्शन है, जितना भी नेगेटिविटी है, वो इस वीक के एंड तक में ख़त्म हो जाएगी। फिर से मैं कह रही हूँ, आपकी लव लाइफ के लिए यहाँ से कोई कार्ड्स नहीं आए थे, बट यहाँ बहुत सारे कार्ड्स मिले हैं। सो स्टे ऑप्टिमिस्टिक, ये सबसे अच्छा मुझे लगता है कि आप ऑप्टिमिस्टिक रहिए। जो होना है वो तो डिवाइन के हाथ में है, तो रिकन्सिलिएशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है। जस्ट प्रेयर करो, एफर्मेशंस बोलिए, यही आप कर सकते हैं। If you, if you are having a tough situation, then you just like do prayers, affirmations and visualizations. और आप ऑप्टिमिस्टिक रहोगे तो अच्छा ही है ना। वैसे भी नेगेटिव रहकर क्या ही अचीव कर लोगे आप। टेंशन होगा, हेडेक होगा, है ना। और जो, जो प्रेस, जो प्रोसेस में हो, जिसमें इतने अच्छे से काम कर रहे हो, और टेंशन उस प्रोसेस को स्लो कर सकता है, आपको डिमोटिवेट कर सकता है। तो बेटर है ना कि हम अच्छे से काम करें, पॉजिटिव रहकर। चलो यहाँ से देखते हैं। We have Diana. Think about what you desire. Right now you should think about your desire and set your sights high. Expect the best possible outcome.
यही आएगा, अच्छा अच्छा आउटकम आएगा, ठीक है। मदर मैरी कह रहे हैं आपसे let go of the need to be right. इस टाइम खुद को सही साबित करने में अपना समय मत बर्बाद करना, जस्ट डिज़ायर पर फोकस रखिए। जो होना है वो डिवाइन के हाथों में है, वो अपने आप ठीक कर देंगे सब कुछ। सो चूज़ पीस। पीस जितना ढूंढोगे उतना लाइफ हील होगी आपकी, ठीक है। अब पीस कैसे मिलता है वो आपका हेडेक है, कैसे आप समटाइम्स हमें उन चीज़ों को भी छोड़ना पड़ता है जहाँ पे हमें बुरा लगता है। लाइक आप कहीं सही हैं और आपको प्रूव करने का मन कर रहा है, नहीं मैं प्रूव करके दिखाऊंगा या दिखाऊंगी कि मुझको मैंने ये चीज़ ठीक की थी, आप मुझे कैसे ब्लेम कर रहे हो। पर क्या उन्हें समझाना आपकी जर्नी के लिए इतना इम्पॉर्टेंट है? क्या वो टाइम ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वहाँ पर ख-, वहाँ पर लगाना जहाँ पर लोग आपको समझ नहीं रहे हैं, या फिर उन लोगों को उन्हीं, उन्हीं के हाल पे छोड़ के आप अपने टारगेट की तरफ अगर आगे बढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर है। दैट इज़ वाई यहाँ पर आया है let go of the need to be right, choose peace, mother healing is possible at this time. सोचना इस बारे में। And master Buddha, deep connection and trust your inner voice. अपनी इनर वॉइस पर ट्रस्ट कीजिए। देखो यहाँ से ना लॉर्ड गणेशा बहुत टाइम बाद आए हैं। <laughs> लॉर्ड गणेशा बोल रहे हैं ऑब्स्टिकल्स आर बीइंग रिमूव्ड, तो ये तो रिमूव्ड हो ही रहे हैं। Spiritual support and connections are increasing. आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन, आपका सपोर्ट, सब कुछ यू नो व्हाट इंक्रीज हो रहा है। तो इतनी टेंशन किस लिए? वैसे मैं जानती हूँ आप में से ज़्यादातर लोग टेंशन ले भी नहीं रहे हो, आपका ध्यान बहुत ज़्यादा फोकस्ड है। I can see from this card, I can see. So जैसे चल रहे हो वैसे ही चलना। इस वीक के एंड तक में काफ़ी नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी। Okay guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही। Bye bye, take care.